नमस्कार स्वामी राम तीर्ष जी ने नीती कथाओं के माध्यम से वेधान्थ की शिक्षाओं को बहुत ही रोचकवे सरल तरीके से जन सामन्ने तक पहुँचाने का कार्रे किया है स्वामी रामतिर्जी की नीती कथाओं की शरंखला की आज की कड़ी में जो कथा आज आप सुनेंगे उसका शिर्षत है अज्ञानता का एहंकार अंधेरे कमरे में एक मनुष्य अज्ञान ही अंधकार है यदि किसी अंधेरे घर में आप जाएं तो दिवार अथवा किसी और चीज से आप अवश्य ही टक्कर खाएंगे अवश्य किसी प्रकार की चोट खाएंगे यह अनिवार्र है आप इससे बच नहीं सकते स्वामी रामतीर्ष जी ने भारत में जोपड़ी में रहने वाले कुछ इतने निर्धन मनुष्यों को देखा है जो घर में एक दीपक भी नहीं जला सकते हैं स्वामी रामतिर्श जी ने देखा है कि ऐसे घर का स्वामी अंधेरे घर में जाते ही अपनी इस्तरी अथवा घर के अन्य सदस्यों को दोश देता रहता है कि तुमने ये मेज यहां क्यों रखी हुई है? मुझे चोट लग गई? या यह वस्तू रास्ते में क्यों रखी है? घर के दूसरे कोने में रखी जाए तो उसे जब दूसरे कोने में जाना होगा तब वहाँ पर भी चोट खाएगा जब तक घर में अंधकार है तब तक किसी भी चोट के लगने की संभावना हमेशा बनी रहेगी यदि घर में केवल एक दीपक जला दो तो फिर आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है जो जहां हैं उसे वहीं रहने दो आप एक जगे से दूसरी जगे बिना चोट खाए आजा सकते हैं संसार की भी यही दशा है यदि आप अपने दुखों का अंत करना चाहें तो आपको इसके लिए अपनी बाहरी परिस्थिती पर या अपने समाजिक पद की इस्थिती पर भरोसा नहीं करना चाहिए वरन अंतर इस्थित सूर्य के प्रकाश को पाने के उपाई पर भरोसा रखना चाहिए सब लोग मानो घर में रखे हुए समान को यहां से वहां हटा कर एवं संसारिक पदार्तों को इधर से उधर फेर कर द्रव्य या रुपिया पैसा इखटा करकर या बड़े-बड़े महल बनवा कर अथवा दूसरों की जमीन को मोल लेकर दुख से पीछा छुडाना चाहते हैं अपनी परिस्थिती के सुधार ने एवं चीजों को इस तरह या उस तरह सजाने से आप कभी दुख से नहीं बच सकते केवल अपने घर में दीपक जलाने से परकाश से केवल अपने हिर्दय की अंधेरी कोठरी में ज्यान का परकाश करने से ही दुख छूट सकता है हटाया जा सकता है या दूर किया जा सकता है अंधकार दूर होने दो फिर कोई आपको हानी नहीं पहुँचा सकता अंधकार चाहे कितने भी लंबे समय से ठैरा हुआ क्यों न हो मात्र एक दीपक पल भर में उस अंधकार को दूर करने में सक्षम है इस नीती कता से हमें यह शिक्षा मिलती है कि दुख या ज्यानता रूपी अंधकार का अंत बहरी वातावरन के साथ समझोते से कदापी नहीं हो सकता इससे छुटकारा केवल स्वैम को जानने और अंतकरन में देदिप्पे मानप्रकाश की अनुभूती दुआरा अर्थात ज्यान से ही मिल सकता है आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को भी दबाएं धन्यवाद